लोकसभा चुनाव के नतीजे आ चुके हैं। बीजेपी को अपने दम पर तो बहुमत नहीं मिला है, लेकिन एनडीए की सरकार बनने का रास्ता साफ हो गया है। नौ तारीख को नरेंद्र मोदी का शपथ ग्रहण समारोह है। इसी साल चार राज्यों में महाराष्ट्र, हरियाणा, झारखंड और जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। हम बात करेंगे लोकसभा चुनाव का, इन राज्यों के विधानसभा चुनाव पर क्या असर पड़ेगा। लेकिन पहले आपको बताते हैं इन राज्यों में 2024 के लोकसभा चुनाव में किस पार्टी की क्या स्थिति रही है। सबसे पहले बात कर लेते हैं महाराष्ट्र की। आपको बताएं महाराष्ट्र लोकसभा की, महाराष्ट्र में लोकसभा की कुल 48 सीटें हैं। दिखाते हैं आपको पार्टी के खाते में कितनी सीटें आई हैं, किस पार्टी के खाते में कितनी सीटें आई। तो ये पार्टियों का ब्यौरा है और ये वोट परसेंट है और सीटों का ब्यौरा है। बीजेपी को 9 सीटें मिली हैं, छब्बीस दशमलव दो फीसदी वोट मिला है। शिवसेना को सात, तेरह फीसदी वोट, एनसीपी को एक, तीन दशमलव छह फीसदी वोट और शिवसेना यूबीटी को 9 सीटें मिली हैं, सोलह दशमलव सात फीसदी वोट मिला है और एनसीपी एसपी यानी शरद पवार गुट को 8 सीटें मिली हैं और दस दशमलव तीन फीसदी वोट मिला है। तो महाराष्ट्र के ये दो, दो हज़ार चौबीस के लोकसभा के नतीजे आपने देख लिए। अब जरा हरियाणा की बात करते हैं। हरियाणा में लोकसभा की 10 सीटें आती हैं। 2019 के लोकसभा चुनाव में सभी सीटें बीजेपी ने जीती थी। इस बार किस पार्टी का रिपोर्ट कार्ड क्या दिखाता है ये आपको हम बताने जा रहे हैं ग्राफिक्स के जरिए। तो बात हरियाणा की कर लेते हैं। हरियाणा में बीजेपी को 5 सीटें मिली हैं, वोट शेयर रहा है छियालीस दशमलव एक फीसदी। कांग्रेस को 5 सीटें मिली हैं, वोट शेयर रहा है तैंतालीस दशमलव सात फीसदी। और बाकी जो तमाम पार्टियां हैं उनमें किसी को कोई सीट नहीं मिली है, उनका वोट प्रतिशत भी आपके सामने है। अब झारखंड का हम रुख कर लेते हैं और आपको बताते हैं कि झारखंड में अलग-अलग पार्टियों को रिपोर्ट कार्ड क्या कहता है। झारखंड में कुल 14 लोकसभा सीटें हैं, किस पार्टी को कितनी सीटें मिली हैं और उनका कितना वोट शेयर रहा है 2024 के लोकसभा चुनाव में, ये अब आपको हम दिखाने जा रहे हैं। झारखंड का पूरा गुणागणित आपके सामने। बीजेपी को 8 सीट, चवालीस दशमलव छह फीसदी वोट, आजसू को एक सीट, दो दशमलव छह फीसदी वोट, जेएमएम को 3 सीट, चौदह दशमलव छह फीसदी वोट, कांग्रेस को 2 सीट, उन्नीस दशमलव दो फीसदी वोट, आरजेडी को कोई सीट नहीं, सीपीएमएल को कोई सीट नहीं और ढाई से तीन फीसदी के बीच इनका वोट शेयर रहा है। बात करेंगे हम जम्मू कश्मीर की, जहां लोकसभा की कुल 5 सीटें हैं। 24 के चुनाव में वहां क्या रही टैली दिखाते हैं आपको। जम्मू कश्मीर का हम रुख करते हैं। जम्मू कश्मीर में इस बार बीजेपी ने 2 सीटें जीती हैं, चौबीस दशमलव चार फीसदी वोट के साथ। जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस ने 2 सीटें जीती हैं, बाईस दशमलव तीन फीसदी वोट के साथ। कांग्रेस को कोई सीट नहीं मिली है, साढ़े आठ फीसदी वोट उसको मिला है। अदर्स के खाते में एक सीट आई है और पच्चीस दशमलव चार फीसदी वोट अदर्स के खाते में गया है। चार राज्यों में किस पार्टी का कैसा प्रदर्शन रहा यह आपने देख लिया। अब सवाल यह है कि क्या लोकसभा चुनाव के नतीजों का रिफ्लेक्शन इन चार राज्यों के विधानसभा चुनाव पर भी पड़ेगा। इस सवाल का जवाब जानने के लिए हमने 2019 के लोकसभा और विधानसभा चुनाव के रिजल्ट के पन्नों को पलटा और समझने की कोशिश की कि क्या लोकसभा और विधानसभा चुनाव में वोटिंग पैटर्न एक होता है। चलिए आंकड़ों से इस सवाल को डिकोड करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं महाराष्ट्र की, जहां लोकसभा की 48 सीटें हैं और विधानसभा की हैं 288 सीटें। तो आपके सामने नतीजा है 2019 लोकसभा का, दो हज़ार उन्नीस विधानसभा का। बीजेपी को 23 सीटें मिली और आपको बताएं 2019 विधानसभा चुनाव में बीजेपी को 105 सीटें मिली, शिवसेना को 18 सीटें मिली और 56 सीटें विधानसभा में मिली, कांग्रेस को एक सीट मिली और विधानसभा में 44 सीट मिली, एनसीपी को चार सीट मिली और विधानसभा में चौवन सीट मिली, अदर्स के खाते में दो सीटें आई और विधानसभा में उनतीस सीटें मिली। यानी कि जब लोकसभा चुनाव संपन्न हुए थे तब लोगों को लग रहा था कि एक तरफा विधानसभा चुनाव हो जाएगा, लेकिन ये टैली ऐसा इशारा नहीं कर रही है। जिन पार्टियों के खाते में एक सीट आई, कांग्रेस के खाते में लोकसभा की, उसने चवालीस सीटों पर जीत दर्ज की। इस टैली को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं। अब रुख करते हैं हरियाणा का। वहां लोकसभा की 10 सीटें हैं और विधानसभा की कुल 90 सीटें हैं। जब हमने हरियाणा के 2019 के आंकड़ों को कंगाला तो दिलचस्प तस्वीर उभरकर सामने आई। तो हरियाणा की टैली अब हम आपको दिखाते हैं, इस तस्वीर के जरिए आपको इस पूरे गुणागणित को समझाते हैं। हरियाणा में लोकसभा 2019 के चुनाव में 10 सीटें बीजेपी ने जीती, लेकिन ऐसा लग रहा था कि विधानसभा चुनाव में एक तरफा मामला हो जाएगा, ऐसा हुआ नहीं। 40 सीटें बीजेपी के खाते में आई विधानसभा चुनाव में। जेजेपी ने कोई सीट नहीं जीती, कांग्रेस ने कोई सीट नहीं जीती, आईएनएलडी ने कोई सीट नहीं जीती, अदर्स ने कोई सीट नहीं जीती। लेकिन आप देखेंगे विधानसभा चुनाव में जेजेपी की 10 सीट आई, कांग्रेस की इकतीस सीट आई, आईएनएलडी की एक सीट आई और अदर्स के खाते में 8 सीटें गई। तो यहां से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि लोकसभा चुनाव में वोटिंग का पैटर्न अलग रहा और विधानसभा चुनाव में अलग रहा। और अब बात करेंगे झारखंड की, जहां लोकसभा की 14 सीटें हैं और विधानसभा की इक्यासी सीट। 2019 के नतीजों पर गौर करें तो स्पष्ट होता है कि जरूरी नहीं किसी पार्टी को लेकर जो नजरिया वोटर का लोकसभा चुनाव में रहा हो वही विधानसभा चुनाव में भी दिखाई दे। चलिए आंकड़ों से समझते हैं इस बात को। झारखंड के आंकड़े अब आपके सामने हम पेश करने जा रहे हैं। तो झारखंड के आंकड़े आप देख सकते हैं, ये 2019 का लोकसभा चुनाव का नतीजा है और ये विधानसभा चुनाव का नतीजा है। तो आप देखेंगे बीजेपी को 11 सीट मिली थी 2019 के लोकसभा चुनाव में, लेकिन विधानसभा चुनाव में उसको मिली 25 सीट। जेएमएम जिसको केवल एक सीट मिली 2019 के लोकसभा चुनाव में और विधानसभा चुनाव में उसी साल उसने 30 सीटें हासिल की और सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर उभर कर वो सामने आई। कांग्रेस के खाते में केवल एक सीट आई थी लोकसभा चुनाव में और 16 सीटें उसने भी जीत ली विधानसभा चुनाव में। आजसू के खाते में एक सीट आई लोकसभा चुनाव में और दो सीटें आई विधानसभा चुनाव में। जेवीएम के खाते में कोई सीट नहीं थी लोकसभा चुनाव में, लेकिन पांच सीटें लेने में वो भी कामयाब रही विधानसभा चुनाव में। अदर्स के खाते में कोई सीट नहीं थी लोकसभा चुनाव में, लेकिन तीन सीटें उनके खाते में भी चली गई विधानसभा चुनाव में। और अब बात करते हैं जम्मू कश्मीर की। यहां आपको बता दें कि 2019 में जम्मू कश्मीर में लोकसभा चुनाव तो हुए थे, लेकिन विधानसभा चुनाव नहीं हुए थे, क्योंकि 2018 में जम्मू कश्मीर विधानसभा को भंग कर दिया गया था। लिहाजा हम 2014 के लोकसभा चुनाव और 2014 के जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव के जरिए जम्मू कश्मीर के वोटर के मिजाज को समझने की कोशिश करते हैं। तो देखते हैं क्या आंकड़े बता रहे हैं कहानी। 2014 में लोकसभा जो चुनाव हुआ उसमें बीजेपी ने तीन सीटें जीती और विधानसभा चुनाव में 25 सीटें हासिल की। जेकेएनसी ने तीन सीटें जीती और 15 सीटें हासिल की। लेकिन गौर करने वाली बात यह है कि इस चुनाव में पीडीपी के खाते में लोकसभा चुनाव में एक भी सीट नहीं आई और पीडीपी ने 28 सीटें जीती थी विधानसभा चुनाव में और सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर वो उभरी थी। कांग्रेस के खाते में कोई सीट नहीं आई, लेकिन वो भी 12 सीटें जीत गई विधानसभा चुनाव में। अदर्स के खाते में कोई सीट नहीं आई, लेकिन सात सीटें उन्होंने भी जीती विधानसभा चुनाव में। तो ये आंकड़े दरअसल बता रहे हैं कि मुद्दे कई बार अहमियत रखते हैं और विधानसभा चुनाव में और लोकसभा चुनाव में मतदाताओं का वोटिंग पैटर्न अलग हो सकता है, यानी कि दावे के साथ कोई बात नहीं कही जा सकती। चुनावी सियासत में नंबर गेम अहम होता है, लेकिन चुनाव से पहले और बाद के समीकरणों को भी नजरअंदाज नहीं किया जा सकता और मुद्दों की अपनी अहमियत होती है। तो इस धरातल पर भी इस साल होने वाले विधानसभा चुनाव को अब तौलते हैं। पहले बात महाराष्ट्र की। 2024 लोकसभा चुनाव का नतीजा आए अभी चंद दिन हुए हैं, लेकिन नए समीकरणों की बात हो रही है। तो बताते हैं आपको वो क्या समीकरण है। कहा जा रहा है इस पूरे समीकरणों को लेकर कि एनडीए उद्धव ठाकरे को साथ लाने की कोशिश में है। ये बड़ी बात यहां पर हम आपको बता देते हैं। शिंदे गुट के कुछ नेता उद्धव गुट के संपर्क में हैं, ऐसी भी चर्चा जोरों पर चल रही है। वहीं अजित पवार गुट के सांसद विधायक शरद पवार गुट के संपर्क में बताए जाते हैं, ऐसी भी चर्चाएं सामने आने लगी हैं। और कांग्रेस को लोकसभा में अपनी बड़ी ताकत का एहसास हो गया है, क्योंकि कांग्रेस, अगर हम महायुति की बात करें, महाआघाड़ी की हम बात करें, तो उसमें कांग्रेस की ताकत साफ तौर पर नजर आती है। अब बात उन मुद्दों की कर लेते हैं जो अहमियत रखते हैं महाराष्ट्र के लिहाज से। इनमें कौन सा मुद्दा अहम है? इनमें मुद्दा अहम है मराठा आरक्षण का, इनमें मुद्दा अहम है प्याज किसानों का, इसमें मुद्दा अहम है शरद पवार उद्धव से सहानुभूति, क्योंकि दोनों की पार्टियों में टूट हुई थी। तो ये मुद्दे अपना रोल प्ले कर सकते हैं विधानसभा चुनाव में अगर समीकरण नहीं बदलते हैं तो। अब बात हरियाणा की कर लेते हैं। महाराष्ट्र के बाद हरियाणा की बात अब हम करेंगे। हरियाणा में बीजेपी की ताकत लोकसभा चुनाव में घटी है। उसे पिछली बार सभी दस सीटों पर जीत मिली थी, लेकिन इस बार आधी सीटें रह गई हैं, बाकी पांच कांग्रेस के पास चली गई हैं। विधानसभा चुनाव में क्या हो सकते हैं मुद्दे जिनका असर देखने को मिल सकता है? इनमें बात हम करेंगे किसान आंदोलन की, वहां पर काफी जोर इसका दिखाई दिया था, अग्निवीर योजना की, जाटों की नाराजगी की, जमीन के रिकॉर्ड्स का डिजिटलीकरण भी एक मुद्दा हरियाणा के विधानसभा चुनाव में अहम भूमिका निभा सकता है, इनका असर हो सकता है। बात अब कर लेते हैं झारखंड की। लोकसभा चुनाव में झारखंड में बीजेपी को इस बार आठ सीटें मिली हैं, झारखंड मुक्ति मोर्चा को तीन और कांग्रेस को दो सीटें मिली हैं, जबकि पिछली बार तेरह में से ग्यारह सीटें बीजेपी के पास थी, लेकिन विधानसभा में बाजी उसके हाथ से निकल गई थी। अब सवाल तमाम है विधानसभा चुनाव को लेकर, हवा किसकी है? सवाल यह उठाया जा रहा है क्या हेमंत सोरेन जो सलाखों के पीछे हैं उनको लेकर कोई सहानुभूति देखने को मिलेगी, उसका फायदा जेएमएम को मिलेगा? सवाल यह भी उठाया जा रहा है कि आदिवासी सीटों पर बीजेपी का प्रदर्शन खराब रहा है, तो क्या आदिवासियों की नाराजगी बीजेपी से बनी रहेगी? ये एक अहम सवाल यहां पर हो जाता है। बात एंटी इनकम्बेंसी की भी हो रही है।
जेएमएम का ये खेल बिगाड़ेगी क्या एंटी इनकम्बेंसी? ये एक अहम सवाल यहां पर उठ रहा है, कहीं एंटी इनकम्बेंसी जेएमएम के रास्ते का रोड़ा ना बन जाए। अब सवाल करप्शन का भी उठ रहा है, क्या करप्शन के मुद्दे पर बीजेपी को फायदा होगा? क्योंकि लोकसभा चुनाव में भी हमने देखा बीजेपी ने पुरजोर तरीके से इस मुद्दे को उठाया था। ये बात हो गई झारखंड की, अब बात कर लेते हैं जम्मू कश्मीर की। जम्मू कश्मीर में भी विधानसभा चुनाव होने हैं। लोकसभा चुनाव में भारी मतदान और हिंसा मुक्त चुनाव से वहां के लोगों की लोकतंत्र में बढ़े भरोसे का असर विधानसभा चुनाव में देखने को मिल सकता है। वहां जो मुद्दे असर डालेंगे उनमें अगर हम बात करें मुद्दों की, कौन-कौन से मुद्दे हैं, तो धारा 370 का हटाया जाना एक अहम मुद्दा वहां पर बन सकता है विधानसभा चुनाव में। हाल के बरसों में हुआ जबरदस्त विकास, चारों तरफ विकास की बयार जम्मू कश्मीर में बह रही है, ये अपना रोल प्ले कर सकते हैं। रोज रोज की हड़तालों और बंद से मुक्ति लोगों को मिली है, इसका एक पॉजिटिव इंपैक्ट विधानसभा चुनाव में देखने को मिल सकता है। किसके पक्ष में ये वोटर जाने। महबूबा और हुर्रियत की अप्रासंगिकता क्या अपना रोल प्ले करेगी इस बार के विधानसभा चुनाव में, यह भी सवाल है। अब्दुल्ला परिवार का हाशिए पर जाना और गुलाम नबी आजाद का रुख इन विधानसभा चुनाव में अपना अपना रोल प्ले कर सकते हैं। तो आमतौर पर यही माना जाता है कि लोकसभा और विधानसभा चुनाव में लोग अलग-अलग मुद्दों के आधार पर वोट देते हैं, लेकिन कई समीकरण और कई मुद्दे ऐसे होते हैं जो दोनों ही चुनावों में असर करते हैं और इन्हीं पर बाजी इधर या उधर हो जाती है।